Hello friends, scalping series की एक और नया वीडियो में आपका स्वागत है। आज का डेट है वेडनेसडे 31 जुलाई एंड टाइम 10:39 हो चुका है। चलिए मार्केट तो ओपन हो चुका है, प्रॉपर एनालाइज करते हुए हम यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, आज है बैंक निफ्टी का मंथली एक्सपायरी, मूवमेंट तो मिलना चाहिए बट ऐसा हो नहीं रहा है। अगर हम 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखें तो सिंपली आप देख सकते हो market just previous day closing price को रिस्पेक्ट कर रहा है, सपोर्ट ले रहा है। इसलिए जो क्लोजिंग प्राइस होता है ना वो क्रूशियल लेवल होता है, इसको मार्क जरूर करके रखना चाहिए। अगर किसी दिन प्रीवियस डे क्लोजिंग प्राइस के अबव है और ओवरऑल ट्रेंड भी बुलिश है तो मैं बेसिकली प्रेफर करता हूं कि डीप में बाय करूं, ठीक है। तो अभी अगर देखोगे मार्केट जस्ट यहाँ पे प्रीवियस डे जो क्लोजिंग प्राइस था 51,450 के आसपास, वहां पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लेने के बाद होल्ड कर रहा है। Obviously this is the major trading zone. 800 से लेकर 52,000 एक रेजिस्टेंस लेवल है, जोन है। इस लेवल को अगर हम मार्क करें तो 51,800 से लेकर 52,000 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन, जहां पे लास्ट दो दिन बड़ी रिजेक्शन मिला। यहाँ पे आप कैंडल देख सकते हो, 15 मिनट के अंदर मोर देन 1000 पॉइंट यहाँ पे फॉल हो गया था। एंड उसके बाद प्रीवियस डे भी देखो कि यहाँ पे बड़ी रिजेक्शन मिला। सो that's why एक रेजिस्टेंस के तौर पे कामकाज करेगा। लेकिन अभी का प्राइस एक्शन अगर देखें तो स्लाइटली बुलिश है। अभी यहाँ पे मार्केट जस्ट होल्ड कर रहा है। इसके बाद अगर अपसाइड जाते हैं तो डेफिनेटली यहाँ तक हमारा टारगेट रहेगा 800, यानी 200 या 150 पॉइंट को हम कैप्चर कर सकते हैं by buying call. So let's see, अभी जो सेंटिमेंट है वो न्यूट्रल टू बुलिश है, ठीक। आज मंथली एक्सपायरी है, हो सकता है कि मूवमेंट मिल जाए, या फिर ये भी हो सकता है कि मार्केट जस्ट कंसोलिडेट करके यहाँ पे प्रीमियम डीके करे एंड ऑप्शन सेलर के फेवर में चला जाए ये आज का दिन, तो बहुत बुरा होगा। कल के दिन अच्छा खासा मूवमेंट मिला था। अभी अगर देखोगे तो 600 के आसपास मार्केट जस्ट कर रहा है सस्टेन। ओके, अभी मैं एक ट्रेड इनिशिएट करूंगा, वो भी बुलिश साइड। मैंने आपको बता दिया यहाँ पे सपोर्ट लिया है, मार्केट पिवोट के भी ऊपर आ चुका है। एंड अभी जस्ट मैं पोजीशंस ले रहा हूँ। ये जो major trading zone important resistance 750 ये टारगेट के लिए। सो let's see, initiate करते हैं, थोड़ा रिट्रेस भी मिल रहा है। ऑप्शन चेन यहाँ से ओपन हो जाएगा एंड कॉल साइड, ओके, थोड़ा लेस क्वांटिटी के साथ ही आज एग्जीक्यूट करते हैं गाइस। एंड let's, ओहो देखिए यहाँ से था, एग्जीक्यूशन में थोड़ा लेट हो गया तो कहाँ पे मिला आप देखिए। ओके, आप देखिए 2000 समथिंग प्रॉफिट चल रहा है, थोड़ा सा रिजेक्शंस मिला है। सो let's see, अभी तो लॉस ज़्यादा बड़ा क्वांटिटी के साथ हमने पोजीशंस नहीं बनाया। ओके, 500, 813, चलो निकल रहा है अगेन। एंड यहाँ पे क्या है ना, एक बेस बना रहा है, ठीक है। 15 मिनट टाइम फ्रेम में आप क्लियर वे से देख सकते हो, मार्केट लास्ट 45 मिनट यहाँ पे जस्ट सस्टेन कर रहा है, 40 मिनट। सो अगर इस लेवल की ब्रेकआउट हो जाते हैं तो मुझे लग रहा है कि यहाँ तक 150 पॉइंट तक दे सकता है। सो that's why ये पोजीशंस मैंने बनाया। अब देखते हैं, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे मेरा एसएल रहेगा जस्ट बिलो या 146.7 के आसपास, अगर आ जाए then close कर दूंगा मैं इस पोजीशन को। कल अगर देखोगे तो बड़ी बड़ी कैंडल्स बन रहा था, एक ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल रहे थे। आज जस्ट मार्केट एक ही जगह पर जस्ट सस्टेन कर रहा है। सो let's see, मैं मोस्ट ऑफ the time 1:3 या फिर 1:4-5 रिस्क एंड रिवार्ड के साथ मैं पोजीशंस को क्लोज करता हूँ। आपने देखे होंगे, जाके पास वीडियोस देखो, रिस्क कैसे लिमिट करता हूँ गाइस। जस्ट ये मार्क नहीं करता, इसलिए आपको लगता है कि कहाँ पे आपका टारगेट है, कहाँ पे आपका रिस्क है। मैं इससे भी बड़ा टारगेट ले सकता हूँ, क्यों ना लूँ? अगर ये मोमेंटम मिल जाए तो मुझे लेना चाहिए ना, यहाँ पे एग्जिट क्यों कर दो। तो बेसिकली प्राइस को ऑब्जर्व करना है चार्ट के ऊपर, उनके हिसाब से आपको रिस्क को लिमिट करते हुए ट्रेंड के साथ बने रहना। ओके, निकल रहा है, चलो 2003। अगर मैं एग्जिट कर दूँ उसके बाद अगर मोमेंटम आ जाए, वो आप लोग क्या होगे, सर आपने एग्जिट कर दिया, आपके पास पेशेंस नहीं है। गाइस आज इसका एक्सपायरी है, होल्ड मत करो। हाँ, हो सकता है कि एग्जिट करने के बाद मूवमेंट मिल जाए, लेकिन मोस्टली क्या होते हैं, थीटा डीके के कारण आपका यहाँ पे आप पैसा लूज करोगे, तो इस बात का भी आप ध्यान रखो। सो अभी टाइम 11:01 है और यहाँ पे ये जो इस तरह की बिग कैंडल, अगर आप एसएल को सिस्टम में प्लेस ना करते हो तो इस तरह की मूव के लिए रेडी रहना, ठीक है। कभी कभी बड़ा लॉस करके जा सकता है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे 133 में हमने एग्जिट किया, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस 146, that's mean 13 point दूर जाके यहाँ पे हमारा एसएल ट्रिगर हुआ है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए, सिस्टम में नहीं था तो इसका एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज दोनों होता है। एडवांटेज ये है कि आप क्विकली एग्जिट कर पाते हो, ओके, जस्ट क्लिक में, लेकिन इसका डिसएडवांटेज ऐसा है कि किसी दिन अगर बड़ा मूव मिल जाए तो इस तरह की बड़ा लॉस भी हो सकता है। तो बिगिनर्स को मैं सजेस्ट करना चाहूँगा, आप प्लीज़ यहाँ पर सिस्टम में प्लेस कर दो। अगर आप थोड़ा लेट एग्जिट करोगे तब भी सही है, लेकिन इस तरह की बड़ा लॉस से आप बच जाओगे।
सो गाइस अभी टाइम 1:52 और मैंने एक पोजीशंस बना चुका हूँ। मार्केट बेसिकली एक बार 400 के बिलो डिप लगा चुके हैं, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट 400, ये थोड़ा जैसे रिट्रेस लिया तो मैंने यहाँ पे पोजीशंस बनाया। चार्ट में आपको दिखाता हूँ, प्रीवियस डे क्लोजिंग प्राइस के बिलो आ चुके हैं। और 15 मिनट टाइम फ्रेम में अगर देखोगे कि बहुत देर तक मार्केट एक ही जगह पर सस्टेन कर रहे थे, प्रीमियम में डंपिंग देखने को मिल रहे थे, कुछ भी मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा था। तो मैंने भी इंतजार की और अभी जैसे ही हलचल हुआ डाउन साइड तो मैंने एक पोजीशंस बनाया एंड अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा है। सो let's see, देखते हैं। और बेसिकली देखिए आज ज़्यादा ट्रेड लेने का मन भी नहीं है क्योंकि जिस तरह की मूव है यहाँ पे जस्ट प्रीमियम डीके होंगे, थीटा डीके होंगे, ऑप्शन सेलर ही पैसा कमाएंगे, तो जितना ज़्यादा इग्नोर किया जाए, मार्केट मूव नहीं कर रहा है, कैंडल नहीं बन रहा है। सो let's see, देखते हैं। सो अभी 2:08 है और देखिए 400 के नीचे सस्टेन तो कर रहा है बट ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट भी है। सो that's why चलिए इस पोजीशन को क्लोज करते हैं। 34,000। सो पोजीशंस हो चुका है क्लोज एंड 33,000 प्रॉफिट इस पोजीशन से हमने बनाया एंड कुल मिला के 21,000 के साथ आज हम कर रहे हैं डे क्लोज। अभी चार्ट अगर देखोगे तो सिंपल 51,400 के नीचे सस्टेन तो कर रहा है बट यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम में मैं आपको बता दूं ये एक क्रूशियल सपोर्ट है। हो सकता है कि मार्केट यहाँ से सपोर्ट ले ले और 50-60 पॉइंट्स अप डाउन करते हुए यहाँ पे क्लोज दे दे तो प्रीमियम डीके होंगे एंड ऐसे ऑप्शन बायर हम लूज करेंगे। सो that's why आज के दिन हम सेशन को यहीं पे क्लोज करते हैं। 33,000 इस पोजीशन से हमने डिसेंट सा प्रॉफिट बना चुके हैं। सो 21,000 के साथ हम कर रहे हैं डे क्लोज। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर। हे गाइस, अभी मार्केट हो चुका है क्लोज्ड एंड बहुत सारे कमेंट मिल रहे थे कल के वीडियो में कि सर आप पीएनएल दिखाइए जुलाई मंथ का। मैं बेसिकली पीएनएल दिखाता नहीं हूँ और आपको भी इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। आपको क्या पता वो बंदा कितना कैपिटल इस्तेमाल किया है, कैसा रिस्क मैनेजमेंट है। आप ये ना जानते हुए अपना फुल कैपिटल को इस्तेमाल कर देते हो ट्रेडिंग में एंड सारे कैपिटल को वाइप आउट कर देते हो एक महीने के अंदर। किसी का पीएनएल को देखते हुए इन्फ्लुएंस मत होइए। अगर जुलाई मंथ की बात करें तो फर्स्ट वीक में मेरा एक बड़ा सा लॉस हुआ था 8 लाख के आसपास, लेकिन बजट 3 डेज में अच्छा खासा प्रॉफिट भी हमने बनाया। तो कुल मिला के आप रियलाइज्ड पीएनएल देख सकते हो 21 लाख, लेकिन यहाँ पे चार्जेस एंड ब्रोकरेज मिला के 90,000 के आसपास गया एंड नेट रियलाइज पीएनएल 20 लाख। इसके अलावा भी वन मोर अकाउंट में भी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है 6-7 लाख के आसपास, राइट। तो ये है जुलाई मंथ का पीएनएल। ऑब्वियसली अगस्त मंथ का भी मैं आपको दिखा दूंगा मंथली बेसिस। आप डेली बेसिस आप पीएनएल मत मतलब कमेंट मत करिए। अगर आपको देखना है तो मंथली बेसिस मैं आपको दिखा दूंगा। अभी अगर चार्ट देखोगे, जैसे कि हमने एनालिसिस किए थे कि ये इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट है 51,400, उन्हीं के आसपास बार बार रिजेक्शंस ले रहा है, बार बार सपोर्ट मिल रहा है, तो ऐसा ही हुआ। आप देखिए 620 के आसपास जाके क्लोज दिए हैं, लेकिन आज के दिन उतना मोमेंटम देखने को नहीं मिला। और वन मोर थिंग मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी मैं कुछ दिनों के लिए बिजी रहूँगा, काम के लिए थोड़ा बाहर जाना पड़ेगा।
कार के अंदर ही मुझे रिकॉर्ड करना पड़ेगा, कार में बैठ के, तो हो सकता है वीडियो थोड़ा लेट आए या वीडियोज़ नहीं भी आए, नेक्स्ट वीक थोड़ा सामान लेना। So thank you, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर। और अगर आपको अकाउंट ओपन करना, अभी जीरोधा में बिल्कुल फ्री अकाउंट ओपनिंग चल रहा है विदाउट पेइंग एनी कॉस्ट, आप बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो। और After account open ये जो Courses है, ये Courses भी आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। So thank you, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पर।